हलो दोस्तों देव MTR चैनल में आपका स्वागत है और आज मैं आपके सामने एक नई वीडियो लेके आया हूँ और ये वीडियो है आज मारूती सुचकी की स्विफ्ट डिजायर और इसका बेरियंट है टूर जो की टैक्सी में यूज होती है और आज मैं इसकी कीमत के बारे में बात करूँ हूँ और आपको बता हूँ हूँ कि ये गाड़ी ओन रोड कितने की पड़ी और इसके क्या-क्या फीचर है तो वीडियो के स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं आपको इनकी चारा साइट की प्रोफायल दिखा देता हूँ जिससे की आप इसको प्रॉपरली देख सको तो ये इसका बैक साइड है अगर मैं इसके प्राइज की बात करूँ तो ये है इसका जो एक्सूरूम प्राइज है 6,20,000 और 30,000 का इंसूरेंस होता है लगवग ये कम्प्लीटली 7,000 की पड़ती है और इस पे फिलाल में 40,000 का डिसकाउंट पड़ रहा है तो ये गाड़ी जो है इंसूरेंस और टैक्स वैक्स जो भी मिला मिलू के वो आपको पड़ती है 6,60,000 की 40,000 का आपको इसमें फिलाल में डिसकाउंट मिल रहा है ये गाड़ी जो है गुड़गाउं से ली है 6,60,000 की ऑन रोड पड़ी है और इसमें 21 अयार की जो किट ली है जो की जिसमें कुछ ऐसे सीरीज है उन ऐसे सीरीज को मैं आपको बात में बता हूँ पहले मैं गाड़ी की प्रूफाल की बारे में बात कर लेता हूँ तो सबसे पहले हम फ्रेंट लूप की तरफ से बात करते हैं इसमें आपको दो हैलोजन हैडलम दे रखी है नॉर्मली और ये ऐसे सीरीज है जो की एक्स्ट्रा लगवाई है बंपर के गाड़ के लिए और ब्लैक फिनिस में आपको क्रोम मिल जाती है और साथ में आपको मार करनर की फिलिंस मिल जाती है एलेक्स मॉडल है इसका लो वैरियंट इसमें आपको फॉग लेंट का ऑप्शन आता है लेकिन इसमें फॉग लेंप नहीं दीए है लेकिन आप इसको आफ्टर मार्गेट से लगवा सकते हो बाकि आपका ये सेड में इंडिगेटर हो गया और 14 इंची के आपको टायर मिल जाते हैं इसमें आपको बिद्ट ट्यूलेस और ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है 170 mm जो की काफी बहुत अच्छी है उवर खावट रास्तम पर चलने के लिए पीछे भी आपको 14 इंच का टायर मिल जाता है और माइरर की बात करें तो मैनवल एड़ेस्टिवल माइरर है बिदावत इलेक्टिकल और इसको आप अंदर से ही एड़ेस्ट कर सकते हो और ब्लैक फिनिस में आपको ये माइरर मिलता है और साइदिया आस दूसी तर है यहां से सी एंजी फिल होती है अब बैक साइट की बात करते हैं तो बैक साइड में आप देख सकते हो वही पराना लुक है पीचे की साइड में आपको चावी से खोलने के लिए डिकी का ओप्सन मिल जाता है अंदर से भी खोल सकते हो और क्रोम फिनिस में आपको ये साइड का पैनल मिल जाता है और उपर की तरफ आपको मारूती का बैच मिल जाता है इस टीगर से आपका टूर एस का लोगो मिल ज जाते हैं दो कि रिवर्स फार्किंग सेंसर और यह दोस्तो एस रिसी जीज़ है जो की बार से लगवाई हुई है तो चलो अभी मैं गाड़ी को अंदर से पूरा रिव्यू करता हूं हुआ है और दोस्तो शाथी इसमें हमको इसमें इसेंट्र लोकिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है गाड़ी को यह इसकी चावी है दो चावी थी है यहां से हम गाड़ी को ऑप्शन को खोल देंगे और यह अदर की प्रोफाल है कि यह आप देख सकते हो सीट कवर हो गया आपकी आपका मीटर हो गया यहां पर हम गाड़ी की जो चाबी है यहां पर लगा देते हैं यहां पैट्रोल और सी एंजी का ओप्सन मिल जाता है एक सैट से आप देख रहो है यहां पैट्रोल का लोगो दिखा रहा है और दूसी तरफ सी एंजी का तो यहां से अगर इसको दवा घ्री तो प्हुत्री कि अगाई यहां से आप एड़्सक्रा पर आड़ को यह एसी के पैनल दिए हुए हैं और यह सॉझी का म्यूजिक है इस साथ ही आपको क्रीमी फिनिश में आपको इसका डैस बोड मिल जाता है और काफी अच्छी गाड़ी है टैक्सी के परपस से आप इसको खरी सकते हो इसी इसका बहुत अच्छा है साथ आपकोया मिला दोस्तमें से बहुत करता है कि मारी को क्या क्या मिला था इसमें ही स्यायों के लिए भास में यूजिक डा मैंने जो कंटन पर दिकाए ता वो बंपर गार्ड मिला है अगर दोस्तों आप ऐसे स्रीज लेना चाहते हो तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप बाहर से ही ऐसे स्रीज लें कि ऐसे से बहुत ज्यादा महेंगी होती है कोई भी फायदा नहीं होता हजार की चीज को यह लग दो दो तीन तीन हार में देते हैं तो आप बैसे तो देख सकते हैं यहां पर इस पेस बहुत है इस गाड़ी में और तीन लोगों के लिए पीछे भी कंफर्टिवल है तीन है ठीक है यहां पर आप देख सकते हो यह सीट वेल्ट का उप्सन हो जाता है यहां यह गियर हो गया पर फाइव स्पीड ट्रांस्मिशन मैनुल गियर मिल जाते हैं आपको और यह इस गाड़ी में दो पावर मेंडो आती है आगे की और ऐसे स्रीज में हमको दो पीछे वाल मैं दो एर बयक मिल जाते हैं स्काहडμε 一वे तो अगे की साथ से तो यह अपने देख लिया आग मैं अआग्फ फिछ यह सकते हैं तीन लोग आरम से बैठ सकते हैं इसे मैं में कि डिगगी में कितना इस पर सबूल भी यह मैं तो तो दोस्तों आप देख सकते हो एक यह सिएंजी के इसमें लगी हुई है जो कि कमपनी से स्टॉल है यह एससरी के साथ आया तौन अर्व एससरीज के साथ आया है लेकिन लगने के बाद आप रियर वाले पीछे के साइट के स्ट्राइट नहीं दिये हुए हैं, अगर आप चाहते हैं, तो उनके लिए 1000 पे बोलोक लेते हैं, और CNG रखने के बाद इसमें बहुत ज्यादा थोड़ा बहुत इसमें स्पेस बस जाता है, इसमें से 200 लीटर का इसमें बस जाता है, CNG लगने के बाद, तो आप सामा मिश इसमें रख सकत अब दोस्तों मैं आगे की साइट से इसका इंजन को दिखाता हूं आपको मैं गाड़ी को स्टार्ट कर लिता हूं तो दोस्तों फाइनली गाड़ी मैंने स्टार्ट कर लिये और गाड़ी अगर आपको यहां से यह वाला ऑप्शन दे रखा है बटन का अगर आप इसको दबाते हो तो यह पैट्रोल पर आ गई है आप देख सकते हूं और यह यह वी ऐसे स्रीज में माइक यहां से आप लुटू से इससे बात कर सकते हूं अगर अगर तो अभी यह सी एन जी पर होगी दोस्तों तो फैनली मैं इसका जो आगे का बॉनट है उसको खोल लिता हूं तो आगे की तरफ से मैं इसका बॉनट खोल ले दा हूं फिर आपको दिखाता हूं तो यह है दोस्तों इसका इंजन यह है दोस्तों इसका इंजन यहां पर बैडरी दी गई है और यह इसके बॉड़ी पार्स हैं बहुत सारे इंजन के पार्स हैं साइलेंट इंजन है एकदम न्यू काड़ी है आज ही हमारे भाई जी ने निकाली है यह आप इंजन की कंडिशन देख सकते हूं जमदार इंजन है यहां से इंजन हो ड़ते हैं यहां से इंजन हो चेक कर सकते हैं कि 1197 सीची का इसका 1.2 लीटर का पैट्रोल इंजन है जो कि आपको 17-18 का माइलेज आराम से निकाल के दे देती है और लोकल में 14-15 का माइलेज और यह सी एंजी में तो 22 से 25 का ओऊना है देती है जोल में अठारी 20 का मफिनेश आपको आराम से निकाल के देती है तो दोस्तो वीडियो आपको कैसी लगी वीडियो में कुछ पूछना तो कमेंट कर देना घ्लिकल देवरी सुभक ता तो दोस्तो वीडियो अच्छे लगी तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना और प्लीज वीडियो को शेयर कर देना थैंक यू